दो हज़ार बाईस की हार के बाद टूट गए थे धोनी, खा ली थी कसम। दो हज़ार तेईस में ऐसी खतरनाक टीम बनाई जिसने मैदान पर तबाही मचाई। आखिर धोनी के कौन से फैसले से लगातार मैच जीत रही है चेन्नई, कोई नहीं समझ पा रहा है। धोनी का ये प्लान, ये त्रिदेव मचा रहे हैं घमासान। दो हज़ार बाईस में ही धोनी ने प्लान बनाया, दो हज़ार तेईस में तीनों को फोन मिलाया, तीनों को टीम में शामिल करवाया, फिर टीम को मजबूत बनाया। धोनी के वो तीन हथियार जिनके दम पर धोनी ने बदली चेन्नई की किस्मत। इस बार इन तीनों को कोई रोक नहीं पाएगा, इस बार इतिहास रचा जाएगा। I P L दो हज़ार तेईस में इस वक्त गुजरात के साथ साथ चेन्नई की भी चर्चा हो रही है, क्योंकि ये वो टीम है जो साल दो हज़ार बाईस में निचले पायदान पर रही थी। उस वक्त धोनी की बहुत किरकिरी हुई थी, लेकिन उस हार के बाद धोनी ने कसम खा ली थी, ये सौगंध ले ली थी कि अगले साल तूफान मचाना है। उसके लिए धोनी ने अंदर ही अंदर तैयारी करना शुरू कर दिया था, प्लान बनाना शुरू कर दिया था। टीम की तीन कमजोरियों को दूर करने के लिए खास योजना बनाई थी, जिसका नतीजा यह हुआ कि साल दो हज़ार तेईस में चेन्नई टॉप फोर में शामिल है और क्रिकेट फैंस इस बार चेन्नई को चैंपियन मानकर चल रहे हैं। लेकिन ये सब कैसे बदला, कौन है वो तीन खिलाड़ी जिनके ऊपर धोनी ने बड़ा दाव लगाया, चलिए आपको पूरी खबर बताते हैं। दरअसल साल दो हज़ार तेईस में चेन्नई की हार की वजह के तीन कारण थे। टॉप ऑर्डर का कमजोर होना, टीम के पास फिनिशर ना होना और डेथ ओवर्स का कोई गेंदबाज ना होना। इसलिए धोनी ने तीन अहम खिलाड़ियों को चुना। नंबर एक, धोनी ने सबसे पहले टॉप ऑर्डर को मजबूत करने के लिए रहाणे को अपने साथ वापस लिया। रहाणे पहले भी धोनी के साथ राइजिंग सुपर जायंट्स में खेल चुके हैं और उस साल रहाणे के बल्ले से खूब रन बरसे थे। धोनी को रहाणे की ताकत का अंदाजा था। धोनी की ये चाल काम कर गई और रहाणे I P L दो हज़ार तेईस में किस तरह से खेल रहे हैं हर कोई देख रहा है। जिस खिलाड़ी को लोग खत्म समझ रहे थे, धोनी ने उसे एक बार फिर से जिंदा कर दिया। नंबर दो, shivam dube. वैसे तो साल दो हज़ार बाईस में भी shivam dube पर धोनी ने भरोसा जताया था और दुबे के बल्ले से कुछ अच्छी पारियां भी निकली थी, लेकिन साल दो हज़ार तेईस में दुबे एक अलग ही अंदाज में दिख रहे हैं। उनके खेल को देखकर लग रहा है जैसे उनके ऊपर कोई प्रेशर नहीं है। दुबे का यही बेखौफ खेल चेन्नई की ताकत बन रहा है और चेन्नई की जीत की अहम वजह भी बन रहा है। नंबर तीन, धोनी का यह कदम सबसे बड़ा और सबसे साहसी था। किसी को उम्मीद नहीं थी कि धोनी अपने स्क्वाड में से उस हीरे को खोज निकालेंगे जिसके ऊपर किसी की नजर नहीं जा रही थी। उस हीरे का नाम है matheesha pathirana. वैसे तो पथिराना दो हज़ार बाईस में भी चेन्नई के साथ थे, लेकिन उन्हें ज्यादा मौके नहीं मिले थे। लेकिन दो हज़ार बाईस की हार के बाद धोनी को समझ आ गया था कि एक गेंदबाज डेथ में गेंदबाजी करने वाला जरूर होना चाहिए। फिर धोनी ने पथिराना को ट्रेन करना शुरू किया। उसका नतीजा आज ये हो रहा है कि पथिराना हर मैच में आखिर में आते हैं, तूफान मचाकर चले जाते हैं और अपनी टीम को मैच जिताते हैं। कम उम्र में जिस तरह से पथिराना गेंदबाजी कर रहे हैं, उससे साफ समझ आता है कि धोनी ने उनके पीछे कितनी मेहनत की है। धोनी ने पथिराना को लेकर कहा भी था कि ये गेंदबाज आगे चलकर बड़ा गेंदबाज बनेगा। तो धोनी के इन तीन फैसलों से चेन्नई की कायापलट हो गई है। जो टीम हार रही थी वो अचानक जीतने लगी। उसी का नतीजा है कि आज चेन्नई पॉइंट्स टेबल में टॉप की टीमों में शामिल है। तो आपका धोनी के इन तीन हथियारों पर क्या कहना है और इन तीन खिलाड़ियों में से आपको कौन सा सबसे बड़ा मैच विनर लगता है, कमेंट करके अपनी राय जरूर दें।